हेलो दोस्तों मेरा नाम अदित्य है और हम पाइथन टुटोरियल में आगे देखेंगे इस वीडियो में कि string operations कैसे करते हैं string को जैसे add करना, concatenate करना कैसे करते हैं तो इस वीडियो में पहले देखिए, string क्या होता है? string जैसे हुआ a equals to string तो कोई भी चीज जो दो कोट के बीच में है वह स्ट्रिंग कहते हैं पाइफन में तो जैसे दिस इस ट्रिंग जो है एक पूरा एक स्ट्रिंग हो गया उसी तरह रिख सकते हैं बीकॉल टू स्ट्रिंग यह गया लेकिन यह देखिए दो कोड्स में है यह डबल कोड्स में है सिंगल कोड्स में तो इसके प्रिंग कर सकते हैं Concatenate का मतलब क्या होता है, एक साथ आग एक के पीछे एक लगा दिये, और देखिए हम इसको print करके देखते हैं, print see करेंगे, और देखते हैं कि क्या print होता है, तो run पे क्लिक कर दिये, इस पूरे tutorial के लिए मैं ide1.com में जाके tutorial कर रहा हूँ, ताकि आपको किसी software को download करने के जरू another string, और देखिए, इसके बीच में एक भी space नहीं है, क्योंकि concatenate का मतलब क्या होता है, कि एक के पीछे एक एकदम लगा देते है, concatenate हो गया, तो edit पर click कर दिये, और देखिए, concatenate का मतलब क्यों होता है, मैं इसे आपको दिखा लेता हूँ, यह हो गया, string और जो another string है, दोनों के इसे concatenate कर दिये, और आप इसके जो है, quotes को हटा दीजी, और इसको uniform कर दीजी, जैसे double quotes दोनों कर दीजी, तो यह जो मैंने कराब activity, एक string को लिए दुसरा को लिए, दोनों को आपसे जोड दिया, तो इसी को concatenation कहते हैं, और a plus b जब करते हैं, हम string के उपर, तो plus का मतलब होता है concatenation, तो इसलिए, यह output आया आपको, ठीक है, अभी मैंने उसको comment में डाल दिया, hash जो है, वो comment के लिए होता, python में, आप अगर पिछले वीडियो देखेंगे, तो उसमें मैंने बता रहा है, उसी तरह से, हम क्या कर सकते हैं, ऐसे, एक, d equals to, gate, तो अभी मैंने, जैसे, c, d, तो क्या आएगा यहां पर, this is string, another string, जो आया ही, पूर अकाउंट के टिनेट होगे, और d भी प्रिंट होगा साथ में, तो देखें, क्या होता है, इसको प्रिंट करके देखते हैं, आइडी वन इट पर क्लिक कर दिये, और compile हो रहा है भी, और देखें, this is string, another string, और gate, तो ऐसा दिखाने का मकसद क्या है, कि देखें, last वारा जो string और gate है, उसके बीच में एक space है, यह देखें, तेकिन यहां पर जब हम concatenate करे थे, तो string और another के बीच में कोई space नहीं है, क्यो print हो रहा है, print statement में मैंने लिख दिया है, और उसके o print हुआ, यह जो print function है, वो क्या करता है, हर एक जो object को जो हम print करते हैं, तो उसके बीच में एक space डाल देता है, ठीक है, जैसे c जो है, मैंने क्या लिखा है, print c और फिर comma, फिर d, c के है, एक object है, फिर d के है, d भी एक object है, त तो c और d print करने, जो हमें comma दिये हैं, तो comma के कारण वो एक space insert कर देता है, ठीक है, अभी देखिए, हम यहां पर एक space डाल देता है, ठीक है, और d के बाद space आ रहा है, फिर देखिए से मैंने 100 यहां पर डाल दिया, तो अभी देखिए, gate और 100 के बीच में भी एक space आएगा, वो इस space के वारा है, क्योंकि हमने comma के बाद दिखा, तो 100 यहां पर यह 100 भी एक object है, तो हर object के बाद एक-एक space आता है, डेखिए, id event पर click किया, अभी देखिए, this is string, फिर another string आया, यहां पर space आ गया, क्योंकि मैंने space add कर रहा है, string की में ही अंदर में, यह plus operation में टकारा नही है, और 100 जो है, 100 के पहले एक space है, क्योंकि यहां पर 100 अलग एक object फिर से print हो रहा है, इसलिए print 100 जो देख रहे हैं आप यहां पर, तो 100 d के बाद एक comma है, तो comma के कारण एक और space आ रहा है, ठीक है, और अगर किसी को ऐसा confusion है कि यह जो space है, उसके कारण space आ रहा है, इसा कुछ से IDE on it पर क्लिक किये, अभी देखिए, run हो रहा है, compile हो है, अभी देखिए, this is string, another string, get 100, यहां पर space है, और यह जो उसका पिछला output है, पिछला output और अभी का output देखे, दोनों same है, comma के बाद जो मैंने space डाला था, और अभी हटा दिया, उसके कारण कोई फरक नहीं पड़ता ह वो space जो comma के बाद डालते हैं, वो हमारे सूविधा के लिए है, उससे जो program देखने में अच्छा लगता है, उसको readability उसका अच्छा हो जाता है, ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही हमने इसमें सीखा कि string को concatenate कैसे करते हैं, और अलग-अलग string को एक साथ print statement में print कैसे कर स a किया क्या है, तो जैसे एक छोटा से एकमपल दिखा सकते हैं, जैसे की a equal to 1, b equal to 2, c equal to a plus b, तो हम लिखेंगे ऐसे हाँ पर, जैसे सम और a, आसे पर के लिखने, a and b is c, यहां तुब स्पेस आने की ज़र्वेत नहीं आएगा, क्योंकि कॉमा की तार ने एक स्पेस और भी आएगा, sum of a and b is c लिखेंगे, अब देखें, तो ऐसा करने से क्या होगा, अब हारा प्रोग्राम जो है, अभी देखेंगे, अच्छा लगेगा, यह जो आपूट आ करेंगे, तो ऐसे string के form में पूरा information देने से क्या होता है, कि output में भी समझ में आता है, डंग से क्या होगा, अगर आप से print करेंगे, तो 3 प्रिंट होगा, उससे पूरा intent पता नहीं चल रहा है, कि आप कर क्या रहा है, यह सम कर रहा है, और output 3 आएगा, इस वीडियो में इतना अगर आपको कोई question है, तो आप comment पर लिखिए, और आगे string पर हम और चर्चा करेंगे, धन्यवाद,